नमस्कार, दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल और चीन के विदेश मंत्री वांग यी के बीच व्यापक विचार विमर्श के बाद भारत और चीन वास्तविक नियंत्रण रेखा से पीछे हटने लगे। पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से पंद्रह हजार से ज्यादा मरीज स्वस्थ हुए। स्वस्थ होने की दर इकसठ प्रतिशत से ज्यादा हुई। कोरोना वायरस के लिए तैयार भारतीय वैक्सीन के मानव परीक्षण के लिए पंजीकरण आज से शुरू। गोवा सरकार ने पर्यटकों के लिए ढाई सौ होटलों को खोलने की अनुमति दी। महाराष्ट्र में भी होटल, लॉज और गेस्ट हाउस का शर्तों के साथ संचालन। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने कहा, विश्वविद्यालयों में अंतिम वर्ष की परीक्षा सितंबर के अंत में होगी। और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में एक मुठभेड़ में एक आतंकवादी ढेर। दोपहर समाचार में मैं हूं कनकलता और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी रवि कपूर। भारत और चीन ने पूर्वी लद्दाख में सेनाओं को पीछे हटाने की लंबी प्रक्रिया शुरू कर दी है। रविवार शाम राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल और चीन के विदेश मंत्री वांग यी के बीच फोन पर बातचीत के बाद ये कदम उठाया गया है। इस बातचीत में पूर्वी लद्दाख में तनाव कम करने और वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी से सेनाओं को पीछे हटाने की प्रक्रिया पर सहमति बनी थी। दोनों विशेष प्रतिनिधि इस बात पर सहमत हुए थे कि भारत चीन सीमा क्षेत्रों में शांति और सौहार्द बनाए रखने के लिए नेताओं की आम सहमति से मार्गदर्शन लेना चाहिए, जो द्विपक्षीय संबंधों के विकास के लिए आवश्यक है। ये सहमति भी बनी थी कि दोनों देशों को मतभेदों को विवाद नहीं बनने देना चाहिए। दोनों देश शांति और सौहार्द बहाल करने के उद्देश्य से एलएसी से जल्द से जल्द सेना को पूरी तरह हटाने और सीमा क्षेत्रों में तनाव कम करने पर सहमत हुए थे। दोनों पक्ष सीमा क्षेत्रों में चरणबद्ध तरीके से तनाव कम करने पर सहमत हुए। विशेष प्रतिनिधियों ने एलएसी का पूरी तरह सम्मान और पालन करने की प्रतिबद्धता दोहराई। उन्होंने कहा कि किसी भी पक्ष को यथास्थिति बदलने की एकतरफा कार्रवाई नहीं करनी चाहिए। भविष्य में सीमा क्षेत्रों में शांति और सौहार्द बिगाड़ने वाली किसी भी घटना से बचने के लिए मिलकर काम करने पर भी सहमति बनी थी। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जॉन बोल्टन ने कहा है कि पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर चीन के व्यवहार से अमेरिका ही नहीं, चीन के आसपास के देशों के नागरिक भी चिंतित हैं। दूरदर्शन से बातचीत में उन्होंने कहा कि कई मुद्दों पर चीन का रवैया अस्वीकार्य है। श्री बोल्टन ने कहा कि इस सदी में भारत के साथ अमेरिका के संबंध नई ऊंचाइयों पर पहुंचेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिकों में बेहद लोकप्रिय हैं।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज सीमा सड़क संगठन बीआरओ की परियोजनाओं की प्रगति की समीक्षा की। इस अवसर पर नई दिल्ली में आयोजित बैठक में सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह और अन्य वरिष्ठ अधिकारी शामिल हुए। श्री सिंह ने सीमा क्षेत्रों में ढांचागत सुरक्षा के लिए किए जा रहे कार्यों के बारे में प्रस्तुति दी। ये संगठन सीमा क्षेत्रों में सड़कों के विकास और रखरखाव का काम करता है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने आज कहा कि 4 जुलाई तक शत प्रतिशत आपात ऋण सुविधा गारंटी योजना के तहत एक लाख चौदह हजार पांच सौ करोड़ रुपए के ऋण की मंजूरी दी गई है। इस योजना के तहत सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र के बैंक ऋण उपलब्ध करा रहे हैं। वित्त मंत्री ने कहा कि छप्पन हजार करोड़ रुपए से अधिक की राशि वितरित की जा चुकी है। इस योजना के तहत चार वर्ष के लिए ऋण दिया जाता है। यदि कर्जदार जल्दी ऋण चुकाना चाहें तो उस पर कोई शुल्क नहीं लगेगा।
प्रधानमंत्री कार्यालय में मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारी गुलशन राय ने कहा है कि देश में पिछले दो महीनों में साइबर घटनाएँ 200 प्रतिशत बढ़ी हैं, लेकिन इनके लिए चीन से जुड़े लोगों या संगठनों को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। श्री राय ने मुंबई में पेमेंट्स कंपनी ईपीएस के कार्यक्रम में कहा कि कोविड 19 महामारी और लॉकडाउन के कारण सेवा क्षेत्र में घर से काम करने की प्रवृत्ति के कारण इस तरह की घटनाएँ बढ़ी हैं। उन्होंने कहा कि लोगों में असुरक्षित और असत्यापित एप्लीकेशन डाउनलोड करने की प्रवृत्ति बढ़ रही है। श्री राय ने कहा कि ऐसी समर्पित एजेंसियाँ हैं जो स्थिति की निगरानी कर रही हैं और साइबर हमलों को रोक रही हैं। उन्होंने लोगों से अत्यधिक सावधान रहने का आग्रह करते हुए कहा कि केवल सत्यापित एप्लीकेशन ही डाउनलोड की जानी चाहिए। चीन के उत्पादों पर निर्भरता से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा कि चीन विनिर्माण के क्षेत्र में विश्व का अग्रणी देश है और हर कोई वहाँ ये जानते हुए भी खरीदारी करता है कि ऐसा करना नुकसानदायक है। उन्होंने कहा कि इसलिए आत्मनिर्भरता के बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आह्वान महत्वपूर्ण है। श्री राय ने कहा कि अमरीका और यूरोपीय संघ सहित अन्य देश भी चीन पर निर्भरता कम करने के उपाय तलाश रहे हैं।
देश में कोरोना वायरस के संक्रमण से ठीक होने वाले लोगों की संख्या चार लाख उनतालीस हजार नौ सौ सैंतालीस हो गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान पंद्रह हजार पांच सौ चौदह लोग स्वस्थ हुए हैं। इसके साथ ही स्वस्थ होने की दर इकसठ दशमलव एक तीन प्रतिशत हो गई है। स्वास्थ्य तथा परिवार कल्याण मंत्रालय के अधिकारी ने बताया है कि पिछले 24 घंटों के दौरान देश में कोविड 19 से बाईस हजार दो सौ बावन लोग संक्रमित हुए। इसके साथ ही कुल संक्रमित लोगों की संख्या सात लाख उन्नीस हजार छह सौ पैंसठ हो गई है। पिछले 24 घंटों में वायरस से चार सौ सड़सठ लोगों की मृत्यु के साथ देश भर में मृतकों की संख्या बीस हजार एक सौ साठ हो गई है। फिलहाल देश में दो लाख उनसठ हजार पांच सौ सत्तावन मरीजों का इलाज चल रहा है।
इस बीच भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर के अधिकारी ने कहा है कि देश में पिछले 24 घंटों में दो लाख इकतालीस हजार चार सौ तीस नमूनों की कोविड 19 के लिए जांच की गई। अभी तक एक करोड़ दो लाख ग्यारह हजार बानवे नमूनों की जांच की जा चुकी है। परिषद सरकारी और निजी प्रयोगशालाओं को मंजूरी देकर लगातार जांच सुविधाएं बढ़ा रही है। फिलहाल देश में कोविड 19 की जांच के लिए कुल 1115 प्रयोगशालाएं हैं। इनमें सात सौ तिरानवे सरकारी और 322 निजी क्षेत्र की प्रयोगशालाएं हैं।
देश में कोविड 19 महामारी के बाद से अब तक एक करोड़ नमूनों की जांच की जा चुकी है। पहले हर रोज 100 से भी कम नमूनों की जांच की जा रही थी। कुछ ही महीनों में इसमें कई गुना वृद्धि हुई। ये सब अनुसंधान संस्थान, मेडिकल कॉलेज, जांच प्रयोगशालाओं, मंत्रालयों, एयरलाइंस और डाक सेवाओं सहित विभिन्न पक्षों की समर्पित टीम के प्रयासों से ही संभव हुआ। पिछले 24 घंटे के दौरान देश में तीन लाख छियालीस हजार से अधिक कोविड नमूनों की जांच की गई। दिल्ली में कोविड मरीजों की संख्या एक लाख को पार कर गई है। कल एक हजार तीन सौ उन्यासी लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। संक्रमित लोगों की संख्या एक लाख आठ सौ तेईस हो गई है। इसमें से बहत्तर हजार रोगी ठीक हो गए हैं। दिल्ली में वायरस से ठीक होने वालों की दर बहत्तर प्रतिशत के आसपास पहुंच गई है। पिछले 24 घंटे के दौरान 48 मौतों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में मृतकों की संख्या 3115 हो गई है। मध्य प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान कोविड 19 के तीन सौ चौवन नए मामले सामने आने के बाद संक्रमितों की संख्या पंद्रह हजार दो सौ चौरासी हो गई है। मृतकों की संख्या छह सौ सत्रह हो गई है। कल एक सौ अड़सठ लोगों को उपचार के बाद छुट्टी दे दी गई। इसके साथ ही स्वस्थ होने वालों की संख्या ग्यारह हजार पांच सौ उनासी हो गई है। स्वास्थ्य बुलेटिन के अनुसार सबसे अधिक प्रभावित जिले इंदौर में चार हजार आठ सौ छिहत्तर संक्रमित हैं। यहां मरने वालों का आंकड़ा दो सौ छियालीस हो गया है। भोपाल में 3110 संक्रमितों में से 112 लोगों की मौत हो गई है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि राज्य में कोरोना संक्रमण को नियंत्रित करने के प्रयासों के अच्छे परिणाम मिल रहे हैं।
मध्य प्रदेश में पंद्रह जिलों में कल से कोरोना वायरस संक्रमण का कोई नया मामला सामने नहीं आया है, जबकि दो जिले कोरोना मुक्त हो चुके हैं। प्रदेश में अब तक कोरोना संक्रमण के लगभग चार लाख सत्रह हजार नमूनों का परीक्षण किया जा चुका है। इस बीच कोरोना संक्रमण को नियंत्रित करने के प्रयासों के राज्य में अच्छे परिणाम मिल रहे हैं और कोविड 19 रोगियों की संख्या में लगातार कमी आ रही है। प्रदेश में एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक किल कोरोना अभियान भी चलाया जा रहा है। अब तक इस अभियान के तहत कुल छप्पन लाख इक्यासी हजार घरों का सर्वेक्षण किया जा चुका है। सर्वेक्षण में दो करोड़ नब्बे लाख तिरसठ हजार लोगों की जांच की गई है। सर्वेक्षण के दौरान अब तक कोरोना संक्रमण के इकतीस हजार पाँच सौ चौरासी संदिग्ध रोगी तथा अन्य बीमारियों से पीड़ित बारह हजार तिरसठ लोग मिले हैं। इन सभी रोगियों को उचित उपचार दिया जा रहा है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं।
ये आकाशवाणी है। कोविड 19 महामारी की रोकथाम के लिए देश में विकसित टीका कोवैक्सीन भी वैश्विक दौड़ में शामिल है। भारतीय आयुर्विज्ञान चिकित्सा परिषद आईसीएमआर ने देश के 12 चिकित्सा संस्थानों को पत्र लिखकर इच्छुक स्वयंसेवकों से मनुष्य पर टीके का परीक्षण का पहला चरण शुरू करने का आग्रह किया है। हमारे संवाददाता ने खबर दी है कि इनमें से कई संस्थानों ने आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू कर दी है। आईसीएमआर ने भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ मिलकर ये टीका तैयार किया है, जबकि जायडस कैडिला नाम की कंपनी जाइकोव डी नाम का टीका तैयार करने में लगी है।
वैश्विक महामारी के अंत का प्रारंभ चिन्हित करते हुए हाल ही में भारत के ड्रग कंट्रोलर जनरल ने कोवैक्सीन और जाइकोव डी वैक्सीन के मानव परीक्षण को मंजूरी दी थी। भारतीय वैक्सीन निर्माताओं द्वारा यूनिसेफ जैसी विश्व स्तरीय संस्था की कुल आपूर्ति का 60 प्रतिशत हिस्सा मुहैया कराया जाता है। दुनिया भर में 140 से अधिक कोविड 19 के टीकों पर विभिन्न चरणों में शोध जारी है। भारतीय संस्थाओं ने भी विश्व भर में कोरोना के खिलाफ वैश्विक महामारी से लड़ने के प्रयासों में कोई कसर नहीं छोड़ी है। आज देश भर के चुने हुए संस्थाओं में शुरू हो रहे हेल्थ वॉलंटियर्स के नामांकन के साथ ही दोनों भारतीय वैक्सीन उम्मीदवार परीक्षण के चरण में प्रवेश कर गए हैं। इनका परीक्षण 1125 स्वास्थ्य वॉलंटियर्स पर किया जाना है। टीकों का मूल्यांकन सुरक्षा, प्रतिरक्षण क्षमता और अन्य मानकों पर किया जाना है। पहले चरण के परीक्षण के लिए प्रस्तावित आयु समूह 18 से 55 वर्ष और द्वितीय चरण के लिए 12 से पैंसठ वर्ष तय की गई है। आनंद चतुर्वेदी, आकाशवाणी समाचार, दिल्ली।
हैदराबाद में centre for cellular and molecular biology के निदेशक डॉक्टर राकेश मिश्रा ने लोगों से कहा है कि टीका विकसित होने के बावजूद कोविड 19 संक्रमण के लिए बरती जाने वाली सावधानियों में कोताही न बरतें। आकाशवाणी से विशेष बातचीत में डॉक्टर मिश्रा ने सरकार के पूर्व नियोजित और समयबद्ध दृष्टिकोण की सराहना करते हुए कहा कि इससे देश में वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा मिलेगा।
Vaccine is not easy to forecast. These are experiments in research. May work, may not work. And uh, there is no proven vaccine for any coronavirus till now. So that doesn't mean that we will not have one, but these are experiments. It will, if it's not successful, we have to try something else. And that is why all over the world, something 200 different vaccines are being tried, different trials, various different ways. So we can't say 100% that we will have a vaccine from this one or the next one. It's a little bit of uncertain game.
Karnataka के बेलगावी में जीवन रेखा अस्पताल सहित 12 अस्पतालों को कोवैक्सीन के मनुष्य पर परीक्षण के लिए चुना गया है।
भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने कोविड 19 से निपटने के लिए देश में तैयार इस वैक्सीन का परीक्षण कराने का फैसला किया है। बेलगावी अस्पताल के डॉक्टर अमित भाटे ने हमारे संवाददाता को बताया कि आईसीएमआर और भारत बायोटेक द्वारा संयुक्त रूप से विकसित कोवैक्सीन के मनुष्य पर परीक्षण के दौरान सभी नियमों का पालन किया जाएगा।
सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने आज कहा कि कोविड महामारी से ने लोगों को संचार के नए तरीकों के बारे में सोचने को विवश किया है। फिक्की फ्रेम्स 2020 के उद्घाटन सत्र में श्री जावड़ेकर ने कहा कि सरकार इस महामारी के मद्देनजर फिल्मों की शूटिंग के लिए मानक संचालन प्रक्रिया तैयार कर रही है।
There is need for more entrepreneurs, founders and leaders in the media and entertainment sector to steer the industry forward. We need more innovation, origination and ownership. And the Government of India stands shoulder to shoulder with the industry in achieving all this.
स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय में अपर सचिव आरती आहूजा के नेतृत्व में केंद्रीय चिकित्सा दल ने आज कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा और अन्य मंत्रियों के साथ मुलाकात की। उन्होंने कोविड महामारी पर नियंत्रण के उपायों पर विचार विमर्श किया। स्वास्थ्य सेवा निदेशालय में आपात चिकित्सा राहत के निदेशक डॉक्टर पी रविंद्रन भी इस टीम में शामिल हैं। ये टीम राज्य में दो दिन रहेगी और कंटेनमेंट जोन तथा कोविड केयर सेंटरों का दौरा करेगी। बिहार में कोविड 19 से सात लोगों की मृत्यु से मृतकों की संख्या बढ़कर सत्तानवे हो गई है। संक्रमण के दो सौ छिहत्तर नए मामले सामने आने के बाद रोगियों की संख्या बारह हजार एक सौ चालीस हो गई है। इनमें से नौ हजार चौदह रोगी ठीक हो गए हैं, जबकि तीन हजार सत्ताईस का इलाज चल रहा है। स्वस्थ होने की दर चौहत्तर प्रतिशत से अधिक हो गई है। राज्य में चालीस डॉक्टर संक्रमित हैं, जिनमें से बीस पटना के हैं। राज्य सरकार ने एक हजार तीन सौ चौदह इलाकों को कंटेनमेंट जोन घोषित किया है। इस बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की भतीजी भी कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। उसे उपचार के लिए पटना के एम्स में भर्ती कराया गया है। मुख्यमंत्री आवास को सैनिटाइज किया जा रहा है।
गोवा सरकार ने इस महीने राज्य के करीब ढाई सौ होटलों को घरेलू पर्यटकों के लिए खोलने की अनुमति दे दी है। पर्यटकों को कोविड 19 नेगेटिव का प्रमाण पत्र देना होगा या राज्य की सीमा पर कोविड 19 का टेस्ट कराना अनिवार्य होगा। कोविड 19 से संक्रमित पर्यटकों को अपने राज्य में वापस लौटने या उनके द्वारा बुक कराए गए होटलों में रुककर अपना उपचार कराने की अनुमति दी जाएगी। महाराष्ट्र में मिशन बिगिन अगेन के पांचवें चरण में प्रतिबंधों में धीरे धीरे ढील दी जा रही है। हमारे संवाददाता ने खबर दी है कि नए जारी आदेशों के अनुसार कंटेनमेंट जोन के बाहर स्थित होटल, लॉज और गेस्ट हाउस को 33 प्रतिशत क्षमता के साथ कल से खोल दिया जाएगा।
पंजाब आने वाले सभी यात्रियों के लिए कल से ई पंजीकरण की प्रक्रिया अनिवार्य कर दी गई है। हमारे संवाददाता ने खबर दी है कि यात्रियों को राज्य में प्रवेश करने से पहले कोवा ऐप या राज्य सरकार की आधिकारिक वेबसाइट के जरिए ऑनलाइन पंजीकरण कराना होगा। हमारे संवाददाता ने बताया है कि ई पंजीकरण का उद्देश्य सीमा चौकियों पर भीड़भाड़ और लंबी पंक्तियों के कारण यात्रियों को असुविधा से बचाना है।
पंजाब की यात्रा करने वालों के लिए ई रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया रात्रि से लागू हो गई है। पंजाब सरकार के आदेशानुसार यात्रियों को कोवा ऐप या web link COVA dot Punjab dot gov dot in के माध्यम से खुद का पंजीकरण करना होगा। कोवा ऐप एप्पल स्टोर या गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड की जा सकती है। पंजीकरण के बाद यात्री को एसएमएस के माध्यम से एक लिंक मिलेगा, जिस पर क्लिक करके क्यूआर कोड वाला एक प्रिंट लेना होगा। तिपहिया और चौपहिया वाहन पर आने वाले यात्री गाड़ी की विंड स्क्रीन की बाईं तरफ इसको चिपकाएंगे या फिर डैशबोर्ड पर इसको रखना अनिवार्य होगा। सीमा पर बने निरीक्षण स्थलों पर कर्मचारी इस प्रिंट का क्यूआर कोड स्कैन करेंगे, जिसके बाद स्वास्थ्य की जांच भी होगी। यात्री में कोविड के लक्षण पाए जाने पर वहां मौजूद कर्मचारी उसका मार्गदर्शन करेंगे। राज्य के ही रहने वाले बिना लक्षण वाले निवासियों को निरीक्षण चौकी पार करने के बाद अपने घर में संगरोध में रहना अनिवार्य किया गया है। अश्विनी कुमार शर्मा, आकाशवाणी समाचार, चंडीगढ़।
मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने राज्य के मूल निवासियों के लिए चौदह दिन तक घर पर क्वारंटीन के नियम में छूट देने से इनकार कर दिया। खासतौर से राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से आने वाले लोगों में संक्रमण की संभावना के मद्देनजर ये फैसला किया गया है।
महाराष्ट्र सरकार कोविड 19 रोगियों को हर संभव सहायता प्रदान करने और संक्रमण के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए सभी आवश्यक उपाय कर रही है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे राज्य में कुछ और कोविड सुविधाओं का उद्घाटन करेंगे। ब्यौरा हमारी संवाददाता से।
कोरोना वायरस संक्रमण के शुरुआती मामले सामने आने के बाद से इस बीमारी की रोकथाम हेतु राज्य सरकार के प्रयासों के सकारात्मक परिणाम दिखाई देने लगे हैं। इन्हीं प्रयासों के चलते राज्य में पिछले चार दिनों में लगभग पंद्रह हजार मरीज स्वस्थ हुए हैं। कल दिन भर में विभिन्न अस्पतालों से कुल तीन हजार पाँच सौ बाईस रोगियों को छुट्टी दे दी गई, जिसके बाद कुल स्वस्थ रोगियों की संख्या एक लाख पंद्रह हजार दो सौ बासठ हो गई। इसके साथ राज्य में मरीजों की रिकवरी दर चौवन दशमलव सैंतीस फीसद हो गई है, जबकि मृत्यु दर चार दशमलव छब्बीस फीसद हो गई है। इसी बीच कोविड मरीजों के साथ स्वास्थ्य कर्मचारियों के संपर्क को कम करने के लिए बीएमसी ने एक रोबोट ट्रॉली सेवा शुरू की है। इसके जरिए इन रोगियों के वार्डों में खानपान वितरण किया जा रहा है, जिसके कारण पीपीई की जरूरत भी काफी हद तक कम हो गई है। माधुरी पांगे, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
बिहार सरकार ने लॉकडाउन और गर्मी की छुट्टियों के दौरान प्राथमिक और मिडिल स्कूलों के दो करोड़ बच्चों को दोपहर भोजन योजना के अंतर्गत अनाज देने और नकद राशि देने का फैसला किया है। प्रत्येक पंजीकृत विद्यार्थी को इस योजना का लाभ मिलेगा। अपर मुख्य सचिव आर के महाजन ने बताया कि सभी जिला मजिस्ट्रेटों और संबंधित अधिकारियों को इस बारे में निर्देश दिए गए हैं। एक रिपोर्ट।
आकाशवाणी से विशेषज्ञों की राय श्रृंखला में हम कोविड 19 पर वरिष्ठ चिकित्सा विशेषज्ञों की राय प्रसारित करते हैं। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में गठिया रोग की विभागाध्यक्ष डॉक्टर उमा कुमार ने लोगों से सुरक्षित दूरी, हाथों की स्वच्छता और खांसते तथा छींकते समय सावधानी बरतने की सलाह दी।
Only thing which helps is social distancing or physical distancing. Along with it, you have like hand hygiene, washing your hands very frequently, and cough etiquettes like while coughing or sneezing, just cover your face and nose. Use tissue paper or cloth, or if you don't have anything, you can just cough into your elbows. Third thing is using the face mask. For a general public, you can use cotton face mask, and then they have to be very positive. Don't give up, and surely we'll conquer over this virus.
भारतीय जन स्वास्थ्य संस्थान के अध्यक्ष डॉक्टर के श्रीनाथ रेड्डी ने बताया कि भारत की स्थिति विश्व के अन्य देशों की तुलना में बेहतर है। उन्होंने कहा कि कोविड 19 की रोकथाम के लिए किए गए उपाय के अच्छे परिणाम सामने आ रहे हैं।
अब तक जो नतीजे निकले हैं उससे पता चलता है कि ये वायरस का प्रभाव को रोकने में हम काफी कामयाबी हासिल कर चुके हैं दूसरे देशों के मुकाबले में। आज का हालात जो है उसमें कोई संशय नहीं है कि हमारा हालात दूसरे देशों के मुकाबले में बेहतर है इस वायरस को डट के मुकाबला देने में।
आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग से आज फोन इन कार्यक्रम के अंतर्गत कोविड 19 पर विशेष परिचर्चा प्रसारित की जाएगी। ये कार्यक्रम एफएम गोल्ड और अतिरिक्त मीटरों पर रात साढ़े नौ बजे से सुना जा सकता है। श्रोता स्टूडियो में हमारे टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक पाँच सात छह सात पर फोन करके विशेषज्ञ से सवाल पूछ सकते हैं। श्रोता शून्य एक एक दो तीन तीन एक चार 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 पर भी सवाल पूछ सकते हैं। हैशटैग आस्क एआईआर का इस्तेमाल करके Twitter handle at AIR news alert से भी सवाल पूछे जा सकते हैं। ये समाचार हमारी website news on AIR dot com और हमारे mobile app news on AIR slash Hindi पर भी उपलब्ध हैं। दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है।
आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और चीन के विदेश मंत्री वांग यी के बीच व्यापक विचार विमर्श के बाद भारत और चीन वास्तविक नियंत्रण रेखा से पीछे हटने लगे। पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से पंद्रह हजार से ज्यादा मरीज स्वस्थ हुए। स्वस्थ होने की दर इकसठ प्रतिशत से ज्यादा हुई। कोरोना वायरस के लिए तैयार भारतीय वैक्सीन के मानव परीक्षण के लिए पंजीकरण आज से शुरू। गोवा सरकार ने पर्यटकों के लिए 250 होटलों को खोलने की अनुमति दी। महाराष्ट्र में भी होटल, लॉज और गेस्ट हाउस का शर्तों के साथ संचालन। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने कहा, विश्वविद्यालयों में अंतिम वर्ष की परीक्षा सितंबर के अंत में होगी। और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में एक मुठभेड़ में एक आतंकवादी ढेर।
केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पुलवामा ज़िले के गुस्सू क्षेत्र में आज सुबह सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में एक आतंकवादी मारा गया। पुलिस, सेना और सीआरपीएफ की संयुक्त टीम ने गुस्सू गाँव में घेराबंदी करके आतंकवादियों की खोजबीन शुरू की थी। संयुक्त टीम के संदिग्ध ठिकाने पर पहुँचते ही वहाँ छिपे आतंकवादियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। सुरक्षा बलों की जवाबी कार्रवाई में एक आतंकवादी मारा गया। उसकी पहचान की जा रही है। मुठभेड़ में सेना के दो जवान और एक पुलिस कांस्टेबल घायल हो गया। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में लेफ्टिनेंट जनरल बीएस राजू ने कहा है कि पाकिस्तान भारत में आतंकवादियों की घुसपैठ कराने के पूरे प्रयास कर रहा है। लेफ्टिनेंट जनरल राजू इस समय कश्मीर में सेना की पंद्रहवीं कोर का नेतृत्व कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में स्थित लॉन्च पैड में करीब 300 आतंकवादी मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान आतंकवादियों की घुसपैठ के ज़रिए घाटी में हिंसा भड़काना चाहता है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने परीक्षाओं से संबंधित दिशा निर्देशों में संशोधन किया है। विद्यार्थियों की सुरक्षा, करियर प्रगति, प्लेसमेंट और व्यापक हितों को ध्यान में रखते हुए यूजीसी ने तय किया है कि इंटरमीडिएट सेमेस्टर के विद्यार्थियों का मूल्यांकन पूर्व के दिशा निर्देशों के अनुसार आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर होगा। ये फैसला भी किया गया है कि अंतिम सेमेस्टर के विद्यार्थियों का मूल्यांकन स्वास्थ्य तथा परिवार कल्याण मंत्रालय के दिशा निर्देशों के बाद इस वर्ष सितंबर के आखिर में होगा। दिशा निर्देशों में कहा गया है कि विद्यार्थियों के लिए स्वास्थ्य, सुरक्षा, निष्पक्ष और समान अवसर के सिद्धांत महत्वपूर्ण हैं। इसके साथ ही शैक्षिक विश्वसनीयता, वैश्विक रूप से विद्यार्थियों के लिए करियर के अवसर और भावी प्रगति सुनिश्चित करना भी अत्यधिक महत्वपूर्ण है। दिशा निर्देशों के अनुसार बैकलॉग वाले अंतिम वर्ष के विद्यार्थियों का मूल्यांकन अनिवार्य रूप से ऑफलाइन, ऑनलाइन या उपयुक्त तथा व्यावहारिक रूप से मिली जुली परीक्षा के आधार पर होगा।
वाराणसी में प्रत्येक वर्ष की तरह पवित्र सावन के महीने में लाखों श्रद्धालु काशी विश्वनाथ मंदिर में एकत्र होते हैं। लेकिन इस समय वैश्विक महामारी कोरोना के कारण पहले सोमवार के दिन श्रद्धालुओं की भीड़ काफी कम रही। हमारे संवाददाता ने बताया कि सावन के दौरान दिन प्रसाद वितरण की होम डिलीवरी की सुविधा शुरू की गई है।
डाक विभाग और काशी विश्वनाथ मंदिर ट्रस्ट की ओर से मंदिर के प्रसाद की होम डिलीवरी सीधे भक्तों के घर करने की योजना पहले दिन से ही भक्तों के बीच लोकप्रिय हो गई है। डाक विभाग के लखनऊ मुख्यालय परिक्षेत्र के निदेशक कृष्ण कुमार यादव ने आकाशवाणी को बताया कि इस योजना की शिव भक्तों में अच्छी प्रतिक्रिया मिल रही है। उन्होंने कहा कि ये सुविधा पूर्वी उत्तर प्रदेश के जिलों में उपलब्ध है और घर बैठे प्रसाद पाने के लिए इन जिलों में किसी भी नजदीकी डाकघर से मात्र दो सौ इक्यावन रूपए का ई मनी ऑर्डर प्रवर डाक अधीक्षक वाराणसी पूर्वी मंडल के नाम भेजना होगा और तीसरे दिन स्पीड पोस्ट के जरिए भक्तों के घर तक प्रसाद पहुंचा दिया जाएगा। सुशील चंद्र तिवारी, आकाशवाणी समाचार, लखनऊ।
सौराष्ट्र, कच्छ और दक्षिण गुजरात के कई इलाकों में आज लगातार तीसरे दिन भी मूसलाधार वर्षा हो रही है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार राज्य के 208 तालुकों में पिछले 24 घंटों के दौरान अच्छी वर्षा हुई।
और अब एक नजर आज के मौसम पर। दिल्ली में आज बादल छाए रहेंगे और हल्की वर्षा हो सकती है। न्यूनतम तापमान 26 और अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। मुंबई में बादल छाए रहेंगे और मध्यम वर्षा का अनुमान है। तापमान 26 से 31 डिग्री के बीच रहेगा। चेन्नई का न्यूनतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 34 डिग्री रह सकता है। शहर में हल्की वर्षा हो सकती है। उधर कोलकाता में तापमान 27 से 31 डिग्री के बीच रहेगा। आसमान में बादल छाए रहेंगे और वर्षा हो सकती है। चंडीगढ़ में भी वर्षा का अनुमान है। शहर में तापमान 24 से 34 डिग्री सेल्सियस के बीच और देहरादून में 24 से 30 डिग्री के बीच रहेगा। हैदराबाद में बारिश हो सकती है। शहर का न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस रहेगा। बंगलुरु में भी हल्की बूंदाबांदी का अनुमान है। तापमान 21 से 28 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। अहमदाबाद में हल्की वर्षा के साथ तापमान 26 से 33 डिग्री के बीच रहेगा। भोपाल में दोपहर बाद गरज के साथ छींटे पड़ सकते हैं। शहर का तापमान 24 से 32 डिग्री तक रहने की संभावना है। पटना में भी हल्की बारिश हो सकती है। तापमान 27 से 31 डिग्री के बीच रहने का अनुमान है। उधर गुवाहाटी में भी गरज के साथ छींटे पड़ सकते हैं। जम्मू कश्मीर में तापमान 28 से 36 डिग्री के बीच रहेगा और वर्षा या धूल भरी आंधी चल सकती है। श्रीनगर में तापमान 14 से 32 डिग्री के बीच रहेगा। दोपहर बाद आंशिक रूप से बादल छाए रह सकते हैं। गिलगित में भी दोपहर बाद बादल छा सकते हैं। शहर का तापमान 14 से 36 डिग्री के बीच रहेगा। मुजफ्फराबाद में आसमान साफ रहेगा और तापमान 21 से 37 डिग्री तक रहने का अनुमान है।
जहाजरानी मंत्री मनसुख मांडविया ने आज देश भर में मौजूद करीब एक सौ चौरानवे लाइट हाउसों को पर्यटन केंद्रों के रूप में विकसित करने के लिए उच्च स्तरीय बैठक की। उन्होंने कहा कि इससे लाइट हाउस के आसपास के क्षेत्रों में पर्यटन गतिविधियाँ बढ़ेंगी और लोगों को लाइट हाउस के समृद्ध इतिहास को जानने का अवसर मिलेगा। अधिकारियों ने इस संबंध में विस्तृत कार्य योजना प्रस्तुत की। श्री मांडविया ने अधिकारियों को ऐसे लाइट हाउस की पहचान करने की सलाह दी जो सौ वर्ष से अधिक पुराने हैं। तमिलनाडु के सातानुकुलम में पिता पुत्र की पुलिस हिरासत में कथित मौत के मामले की जाँच का काम आज केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई ने संभाल लिया है। राज्य सरकार के एक अधिकारी ने चेन्नई में बताया कि सीबीआई ने इस मामले में अधिसूचना जारी कर दी है।
अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने कोविड 19 से संबंधित मदद और क्षेत्र में समन्वित प्रयासों के लिए सार्क नेताओं की बैठक आयोजित कराने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दिया है। अफगान राष्ट्रपति ने तालिबान के साथ शांति वार्ताओं को लेकर क्षेत्रीय और वैश्विक सहमति बनाने समेत कई मुद्दों पर वर्चुअल बैठकें बुलाई थी, जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ की। बैठक में संयुक्त राष्ट्र समेत 20 देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। बैठक में अफगान शांति और समझौता प्रक्रिया पर चर्चा हुई। भारत अफगानिस्तान के सबसे बड़े भागीदारों में से एक है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल और चीन के विदेश मंत्री वांग यी के बीच व्यापक विचार विमर्श के बाद भारत तथा चीन वास्तविक नियंत्रण रेखा से पीछे हटने लगे। पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से पंद्रह हजार से ज्यादा मरीज स्वस्थ हुए। स्वस्थ होने की दर इकसठ प्रतिशत से ज्यादा हुई। कोरोना वायरस के लिए तैयार भारतीय वैक्सीन के मानव परीक्षण के लिए पंजीकरण आज से शुरू। गोवा सरकार ने पर्यटकों के लिए ढाई सौ होटलों को खोलने की अनुमति दी। महाराष्ट्र में भी होटल, लॉज और गेस्ट हाउस का शर्तों के साथ संचालन। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने कहा, विश्वविद्यालयों में अंतिम वर्ष की परीक्षा सितंबर के अंत में होगी। और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में एक मुठभेड़ में एक आतंकवादी ढेर। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।